C I E T N C E R T दोरा प्रस्तुत है प्रक्षा बारह के लिए हिंदी की द्वनी पाठे पुस्तक आरो भाग दो पाठ संख्या बारह लेखक जनेंद्र कुमार प्रिष्ठ संख्या 84 से 96 पाठ बाजार दर्शन प्रिष्ठ संख्या 84 लेखक परिचे जनेंद्र कुमार जन्म सन 1905 अलिगड उत्तर प्रदेश प्रमुक रचनाय परक अनाम स्वामी सुनीता त्याग पत्र कल्यानी जैवर्धन मुक्ति बोध ये सब उपन्यास हैं वातायन एक रात दो चुडिया फासी नीलम देश की राजकन्या पाजेब ये सब कहानी संग्रह हैं प्रस्तुत प्रश्ण, जड़की बात, पूर्वोदय, साहित्यक श्रे और प्रे, सोच विचार, समय और हम ये सब विचार प्रधान निबंध संग्रह हैं प्रमुख पुरस्कार, साहित्य अकाद्मी पुरस्कार, भारत भारती सम्मान, भारत सरकार द्वारा पद्म भूशन से सम्मानित निधन, सन, 1990 में उन्होंने लिखा था, यथार्थ को अंतिम सत्य के रूप में ओड़ कर, जो अपने को विवश मान बैठ सकता है, वही तो असमर्थ है पर जिसने स्वप्न के सत्य के दर्शन किये, वह यथार्थ की विकड़ता से कैसे निरुत्साहित हो सकता है हिंदी में प्रेमचंद के बाद, सबसे महत्वपूर्ण कथाकार के रूप में प्रतिष्ठित जैनिंद्र कुमार का अवदान, बहुत व्यापक और व्यविध्यपूर्ण है अपने उपन्यासों और कहानियों के माध्यम से उन्होंने हिंदी में एक सशक्त मनोवज्ञानिक कथाधारा का प्रवर्तन किया परक और सुनीता के बाद 1937 में प्रकाशित त्यागपत्र ने इन्हें मनोवज्ञानिक उपन्यासकार के रूप में प्रभूत प्रतिष्ठा दिलाई इसे तरह खेल, पाजेब, निलम देश की राजकन्या, अपना अपना भग्य, तत्सत जैसी कहानियों को भी काल जई रचनाओ के रूप में मान्यता मिली है कथाकार होने के साथ साथ जैनेंद्र की पहचान अत्यंत गंभीर चिंतक के रूप में रही बहुत सरल एवं अनौपचारिक सी दिखने वाली श्वैली में उन्होंने समाज, राजनीति, अर्थनीति एवं दर्शन से संबंधित गहन प्रश्णों को सुलजाने की कोशिश की है अपनी गांधिवादी चिंतन द्रिष्टी का जितना सुष्ठू एवं सहज उपयोग वे जीवन जगत से जुड़े प्रश्णों के संदर्भ में करते हैं वह अन्यत्र दुरलब है और वह इस बात का सबूत पेश करता है कि गांधिवाद को उन्होंने कितनी गहराई से हुर्द्यंगम किया है प्रिष्ट संख्या 85 पाठ परिचे बाजार दर्शन जैनेंद्र का एक महत्वपूर्ण निबंध है जिसमें गहरी वैचारिक्ता और सहित्य सुलब लालित्य का दुरलब संयोग देखा जा सकता है हिंदी में उपभोकतावाद एवं बाजारवाद पर व्यापक चर्चा पिछले एक डेड़ दशक पहले ही शुरू हुई है पर कई दशक पहले लिखा गया जैनेंद्र का लेख आज भी इनकी मूल अंतरवस्तू को समझाने के मामले में बेजोड है वे अपने परिचीतों मित्रों से जुड़े अनुभव बताते हुए यह स्पस्ट करते हैं कि बाजार की जादूई ताकत कैसे हमें अपना घुलाम बना लेती है अगर हम अपनी आवशकताओं को ठीक ठीक समझ कर बाजार का उप्योग करें तो उसका लाब उठा सकते हैं लेकिन अगर हम जरूरत को तै कर बाजार में जाने के बजाए उसकी चमक दमक में फस गए तो वह असंतोश, त्रशना और इर्शा से घायल कर हमें सदा के लिए बेकार बना सकता है इस मूल भाव को जैनिंद्र कुमार ने भाती-भाती से समझाने की कोशिश की है कहीं दार्शनिक अंदाज में तो कहीं किसा गोगी तरह है इसी क्रम में केवल बाजार का पोशन करने वाले अर्थशास्त्र को उन्होंने अनेति शास्त्र बताया है पिश्च संख्या छी आसी बाजार दर्शन मित्र बाजार गए तो थे कोई एक मामूली चीज लेने पर लोटे तो एकदम बहुत से बंडल पास थे मैंने कहा यह क्या बोले यह जो साथ थी उनका आश्य था कि यह पत्नी की महिमा है उस महिमा का मैं कायल हूँ आधी काल से इस विशे में पती से पत्नी की ही प्रमुक्ता प्रमानित है और यह व्यक्तित्व का प्रश्न नहीं स्त्रित्व का प्रश्न है स्त्री माया ना जोड़े तो क्या मैं जोड़ूं फिर भी सच सच है और वह यह की इस बात में पत्नी की ओट ली जाती है मूल में एक और तत्व की महिमा सविशेश है वह तत्व है मनी बैग अर्थात पैसे की गर्मी या एनर्जी पैसा पावर है पर उसके सबूत में आसपास माल टाल ना जमा हो तो क्या वह खाक पावर है? पैसे को देखने के लिए बैंक हिसाब देखिए पर माल असबाब मकान कोठी तो अंदेखे भी दीखते हैं पैसे की उस परचेजिंग पावर के प्रयोग में ही पावर का रस है लेकिन नहीं लोग सईयमी भी होते हैं वे फिजूल सामान को फिजूल समझते हैं वे पैसा बहाते नहीं हैं और बुद्धिमान होते हैं बुद्धि और सईयम पूरवक वे पैसे को जोड़ते जाते हैं वे पैसे की पावर को इतना निश्चे समझते हैं कि उसके प्रयोग की परीक्षा उन्हें दरकार नहीं है बस खुद पैसे के जुड़ा होने पर उनका मन गर्व से भरा फूला रहता है मैंने कहा यह कितना सामान ले आए मित्र ने सामने मनी बैग फैला दिया कहा यह देखिए सब उड़ गया अब जो रेल टिकट के लिए भी बचा हो मैंने तब तैमाना कि और पैसा होता और सामाना था वे सामान जरूरत की तरफ देख कर नहीं आया अपनी परचेजिंग पावर के अनुपात में आया है लेकिन ठहरिए इस सिलसिले में एक और भी महत्व का तत्व है जिसे नहीं भूलना चाहिए उसका भी इस कर्तब में बहुत कुछ हाथ है वह महत्व है बाजार मैंने कहा यह इतना कुछ नाहक ले आए मित्र बोले कुछ ना पूछो बाजार है कि शैतान का जाल है ऐसा सजा सजा कर माल रखते हैं कि बेहया ही हो जो ना फ़से मैंने मन में कहा ठीक बाजार आमंत्रित करता है कि आओ मुझे लूटो और लूटो सब भूल जाओ मुझे देखो मेरा रूप और किस के लिए है मैं तुम्हारे लिए हूँ नहीं कुछ चाहते हो तो भी देखने में क्या हरज है अजी आओ भी इस आमंत्रन में ये खूबी है कि आग्रह नहीं है आग्रह तिरसकार जगाता है लेकिन उंचे बाजार का आमंत्रन मूँक होता है और उससे चहा जगती है चहा मतलब अभाव चौक बाजार में खड़े होकर आदमी को लगने लगता है कि उसके अपने पास काफी नहीं है और चाहिए मेरे यहां कितना परिमित है और यहां कितना अतुलित है ओफ कोई अपने को न जाने तो बाजार का यह चौक उसे कामना से विकल बना छोड़े विकल क्यों? पागल असंतोश त्रिशना और इर्शा से घायल कर मनुश्य को सदा के लिए यह बेकार बना डाल सकता है एक और मित्र की बात है यह दोपेहर के पहले के गए गए बाजार से कहीं शाम को वापिस आए आए तो खाली हात प्रिश्ट संख्या अठासी मैंने पूछा कहां रहे? बोले बाजार देखते रहे मैंने कहा बाजार को देखते क्या रहे? बोले हाँ पर यह समझ ना आता था कि ना लू तो क्या? सब ही कुछ तो लेने को जी होता था कुछ लेने का मतलब था शेश सब कुछ को छोड़ देना पर मैं कुछ भी नहीं छोड़ना चाहता था इससे मैं कुछ भी नहीं ले सका मैंने कहा खूब पर मित्र की बात ठीक थी, अगर ठीक पता नहीं है कि क्या चाहते हो, तो सब और की चाहा तुम्हें घेर लेगी, और तब परिणाम त्रास ही होगा, गती नहीं होगी, नकर्म बाजार में एक जादू है, वह जादू आख की रहा काम करता है, वह रूप का जादू है, पर जैसे चुम्बक का जादू लोहे पर ही चलता है, वैसे ही इस जादू की भी मर्यादा है, जेब भरी हो और मन खाली हो, ऐसी हालत में जादू का असर खूब होता है, जेब खाली पर मन भरा ना हो तो भी जादू चल जाएगा मन खाली है तो बाजार की अनेका नेक चीजों का निमंतरन उस तक पहुँच जाएगा कहीं हुई उस वक्त जेब भरी तब तो फिर वह मन किसकी मानने वाला है मालूम होता है यहबिलू, वहबिलू सभी सामान जरूरी और आराम को बढ़ाने वाला मालूम होता है पर यह सब जादू का असर है जादू की सवारी उत्री की पता चलता है कि फैंसी चीजों की बहुतायत आराम में मदद नहीं देती बल्कि खलल ही डालती है थोड़ी देर को स्वाभिमान को जरूर सेंक मिल जाता है पर इस से अभिमान की गिल्टी की और खुराक ही मिलती है जकड रेशमी डूरी की हो तो रेशम के स्पर्ष के मुलायम के कारण क्या वह कम जकड होगी पर उस जादू की जकड से बचने का एक सीधा सा उपाय है वह यह है कि बाजार जाओ तो खाली मन ना हो मन खाली हो तब बाजार ना जाओ कहते हैं लू में जाना हो तो पानी पी कर जाना चाहिए पानी भीतर हो लू का लूपन व्यर्थ हो जाता है मन लक्षे में भरा हो तो बाजार भी फैला का फैला ही रह जाएगा तब वह घाओ बिलकुल नहीं दे सकेगा बलकि कुछ आनंद ही देगा तब बाजार तुमसे कृतार्थ होगा क्योंकि तुम कुछ न कुछ सच्चा लाभ उसे दोगे बाजार की असली कृतार्थता है आवश्यक्ता के समय काम आना यहां एक अंतर चीन लेना बहुत जरूरी है मन खाली नहीं रहना चाहिए इसका मतलब यह नहीं है कि वह मन बंद रहना चाहिए जो बंद हो जाएगा वह शून्य हो जाएगा शून्य होने का अधिकार बस परमात्मा का है जो सनातन भाव से संपूर्ण है शेश सब अपूर्ण है इससे मन बंद नहीं रह सकता सब इच्छाओं का निरोध कर लोगे यह जूट है और अगर इच्छा निरोधस्तापै का ऐसा ही नकारात्मक अर्थ हो तो वह तप जूट है वैसे तप की रहा रेगिस्तान को जाती होगी मोक्ष की रहा वह नहीं है ठाठ दे कर मन को बंद कर रखना जड़ता है लोब का यह जीतना नहीं है कि जहां लोब होता है यानि मन में वहां नकार हो यह तो लोब की ही जीत है और आदमी की हार आँख अपनी फोड डाली तब लोबनिय के दर्शन से बचे तो क्या हुआ? ऐसे क्या लोब मिट जाएगा? और कौन कहता है कि आँख फूटने पर रूप दीखना बंध हो जाएगा? क्या आँख बंध करके ही हम सपने नहीं लेते हैं और वे सपने क्या चैन भंग नहीं करते हैं? इससे मन को बंध कर डालने की कोशिश तो अच्छी नहीं वह अकारत है यह तो हट वाला योग है शायद हट ही हट है योग नहीं है इससे मन क्रिश भले हो जाए और पीला और अशक्त जैसे विद्वान का ग्यान वह मुक्त ऐसे नहीं होता इससे वह व्यापक की जगह संकीर्ण और विराठ की जगह ख्यूद्र होता है इसलिए उसका रोम रोम मून्द कर बंद तो मन को करना नहीं चाहिए वह मन पून कब है हम में पूनता होती तो परमात्मा से अभिन हम महाशून्य ही नहोते अपून है इसी से हम है सच्चा ग्यान सदा इसी अपूनता के बूध को हम में गहरा करता है सच्चा कर्म सदा इस अपूनता की स्विक्रती के साथ होता है अतह उपाय कोई वही हो सकता है जो बलात मन को रोकने को न कहे जो मन को भी इसलिए सुने क्योंकि वह अप्रयोजनिय रूप में हमें नहीं प्राफ्थ हुआ है हाँ मन माने पन की छूट मन को ना हो क्योंकि वह अखिल का अंग है खुद कुल नहीं है पडोस में एक महनुभाव रहते हैं जिनको लोग भगत जी कहते हैं चूरन बेचते हैं यह काम करते जाने उन्हें कितने बरस हो गए हैं लेकिन किसी एक भी दिन चूरन से उन्होंने च्छे आने पैसे से ज्यादा नहीं कमाई चूरन उनका आसपास सरनाम है और खुद खूब लोक प्रिय है कहीं व्यवसाय का गुर पकड़ लेते और उस पर चलते तो आज खुशाल क्या माला माल होते क्या कुछ उनके पास ना होता इधर दस वर्षों से मैं देख रहा हूँ उनका चूरन हाथों हाथ बिख जाता है पर वह न उसे थोक देते हैं न व्यापारियों को बेचते हैं पेशगी ओर्डर कोई नहीं लेते बंधे वक्त पर अपनी चूरन की पेटी लेकर घर से बाहर हुए नहीं कि देखते देखते छे आने की कमाई उनकी हो जाती है लोग उनका चूरन लेने को उत्सुक जो रहते हैं चूरन से भी अधिक शायद वह भगत जी के प्रती अपनी सदभावना का दे देने को उत्सुक रहते हैं पर छे आने पूरे हुए नहीं कि भगत जी बाकी चूरन बालकों को मुफ्त बाट देते हैं कभी ऐसा नहीं हुआ कि कोई उन्हें पचीसवां पैसा भी दे सके कभी चूरन में लापरवाही नहीं हुई है और कभी रोग होता भी मैंने उन्हें नहीं देखा है और तो नहीं लेकिन इतना मुझे निश्चे मालूम होता है कि इन चूरन वाले भगत जी पर बाजार का जादू नहीं चल सकता कहीं आप भूलना कर बैठियेगा इन पंक्तियों को लिखने वाला मैं चूरन नहीं बेचता हूँ जी नहीं, ऐसी हलकी बात भी न सोचियेगा यह समझेगा कि लेक के किसी भी मान्य पाठक से उस चूरन वाले को श्रेष्ठ बताने की मैं हिम्मत कर सकता हूँ क्या जाने उस भोले आदमी को अक्षर ग्यान तक भी है या नहीं और बड़ी बातें तो उसे मालुम क्या होंगी और हम आप न जाने कितनी बड़ी बड़ी बाते जानते हैं इससे यह तो हो सकता है कि वह चूरन वाला भगत हम लोगों के सामने एकदम नाचीज आदमी हो लेकिन आप पाठकों की विद्वान श्रेणी का सदस्य होकर भी मैं यह स्विकार नहीं करना चाहता हूँ मार नहीं कर पाता, माल बिचा रहता है और उसका मन अडिग रहता है पैसा उससे आगे होकर भीख तक मांगता है कि मुझे लो लेकिन उसके मन में पैसे पर दया नहीं समाती वह निर्मम व्यक्ति पैसे को अपने आहत गर्व में बिलखता ही छोड़ देता है ऐसे आदमी के आगे क्या पैसे की व्यंग्य शक्ति कुछ भी चलती होगी क्या वह शक्ति कुन्ठित रहकर सलज ही न हो जाती होगी पैसे की व्यंग्य शक्ति की सुनिये वह दारुन है मैं पैदल चल रहा हूं कि पास ही धूल उडाती निकल गई मोटर वह क्या निकली, मेरे कलेजे को कौन्धती एक कठिन व्यंग्य की लीक ही आर से पार हो गई जैसे किसी ने आखों में उंगली दे कर दिखा दिया हो कि देखो उसका नाम है मोटर और तुम उससे वंचित हो यह मुझे अपनी ऐसी विडंबना मालूम होती है कि बस पूछे नहीं क्यों ना मैं मोटर वालों के यहां हुआ उस व्यंग्य में इतनी शक्ति है कि जरा में मुझे अपने सगों के प्रती कृतगन कर सकती है लेकिन क्या लोक वैभव की यह व्यंग्य शक्ति उस चूरन वाले अकिंचित कर मनुष्य के आगे चूर चूर होकर ही नहीं रह जाती चूर चूर क्यों कहो पानी पानी तो वह क्या बल है जो इस तीखे व्यंग्य के आगे ही अजे ही नहीं रहता बलकि मानो उस व्यंग्य की क्रूरता को ही पिघला देता है उस बल को नाम जो दो पर वह निश्चे उस तल की वस्तु नहीं है जहां पर संसारी वैभव फलता फुलता है वह कुछ अपरजाती का तत्व है लोग स्पिरिच्वल कहते हैं आत्मिक, धार्मिक, नैतिक कहते हैं मुझे युग्यता नहीं कि मैं उन शब्दों में अंतर देखूं और प्रतिबादन करूं मुझे शब्द से सरोकार नहीं मैं विद्वान नहीं कि शब्दों पर अटकूं लेकिन इतना तो है कि जहां तृष्णा है बटोर रखने की स्प्रीहा है वहाँ उस बल का बीज नहीं है बलकि यदि उसी बल को सच्चा बल मान कर बात की जाए तो कहना होगा कि संचे की त्रिष्णा और वैभव की चाह में व्यक्ति की निर्बलता ही प्रमानित होती है प्रिष्ट संख्या एक्यानवे निर्बल ही धन की ओर जुकता है वह अबलता है वह मनुष्या पर धन की और चेतन पर जड़ की विजय है एक बार चूरन वाले भगत जी बाजार चौक में दीख गए मुझे देखते ही उन्होंने जैजैराम किया मैंने भी जैराम कहा उनकी आँखे बंद नहीं थी और ना उस समय वह बाजार को किसी भाती कोस रहे मालूम होते थे रहा में बहुत लोग बहुत बालक मिले जो भगत जी द्वारा पहचाने जाने के इच्छुक थे भगत जी ने सब को ही हसकर पहचाना सब का अभिवादन लिया और सब को अभिवादन किया इससे तनिक भी यह नहीं कहा जा सकेगा कि चौक बाजार में होकर उनकी आँखे किसी से भी कम खुली थी लेकिन भोचक्के हो रहनी की लाचारी उन्हें नहीं थी व्यवहार में पसोपेश उन्हें नहीं था और खोई से खड़े नहीं वह रह जाते थे भाती-भाती के बढ़िया माल से चौक भरा पड़ा है उस सब के प्रती अप्रिती इस भगत के मन में नहीं है जैसे उस समूचे माल के प्रती भी उनके मन में आशीर वाध हो सकता है विद्रोह नहीं, प्रसनता ही भीतर है क्योंकि कोई रिक्त भीतर नहीं है देखता हूँ कि खुली आँख, तुष्ट और मगन वह चौक बाजार में से चलते चले जाते हैं रहा में बड़े बड़े फैंसी स्टोर पड़ते हैं, पर पड़े रह जाते हैं, कहीं भगत नहीं रुकते, रुकते हैं तो एक छोटी पंसारी की दुकान पर रुकते हैं, वहाँ दो चार अपने काम की चीज लीं और चले आते हैं बाजार से हट पूरवक विमुखता उनमें नहीं है, लेकिन अगर उन्हें जीरा और काला नमक चाहिए, तो सारे चौक बाजार की सत्ता उनके लिए तभी तक है, तभी तक उप्योगी है जब तक वहाँ जीरा मिलता है। जरूरत भर जीरा वहां से ले लिया कि फिर सारा चौक उनके लिए आसानी से नहीं के बराबर हो जाता है। वह जानते हैं कि जो उन्हें चाहिए वह है जीरा नमक। बस इस निश्चित प्रतीत के बल पर शेश सब चांदनी चौक का आमंतरन उन पर व्यर्थ होकर बिखरा रहता है। चौक की चांदनी दाएं बाएं भूखी की भूखी फैली रह जाती है। क्योंकि भगत जी को जीरा चाहिए वह तो कोने वाली पंसारी की दुकान से मिल जाता है और वहां से सहज भाव में ले लिया गया है। इसके आगे आस पास अगर चांदनी बिखी रहती है तो बड़ी खुशी से बिखी रहे। भगत जी से बेचारी का कल्यान ही चाहते हैं यहां मुझे ग्यात होता है कि बाजार को सार्थकता भी वही मनुश्य देता है जो जानता है कि वह क्या चाहता है। और जो नहीं जानते कि वे क्या चाहते हैं अपनी परचेजिंग पावर के गर्व में अपने पैसे से केवल एक विनाशक शक्ती, शैतानी शक्ती, वे लोग बाजार का बाजारूपन बढ़ाते हैं, जिसका मतलब है कि कपट बढ़ाते हैं. कपट की बढ़ती का अर्थ परस पर में सदभाव की घटी. इस सदभाव के व्रास पर आदमी आपस में भाई-भाई और सुह व्रिद और पडोसी फिर रहे ही नहीं जाते हैं. और आपस में कोरे गाहक और बेचक की तरह व्यवहार करते हैं. मानों दोनों एक दूसरे को ठगने की घात में हों. एक की हानी में दूसरे का अपना लाभ दिखता हो. और यह बाजार का बलकि इतिहास का सत्य माना जाता है. ऐसे बाजार को बीच में लेकर लोगों में आवश शक्ताओं का आदान प्रदान नहीं होता. बलकि शोशन होने लगता है. तब कपट सफल होता है. निश कपट शिकार होता है. ऐसे बाजार मानवता के लिए विडम बना है. जो ऐसे बाजार का पोशन करता है. जो उसका शास्त्र बना हुआ है. वह अर्थ शास्त्र सरासर ओ वह मायावी शास्त्र है, वह अर्थशास्त्र अनेते शास्त्र है। अभ्यास पाठ के साथ प्रश्न एक बाजार का जादू चढ़ने और उतरने पर मनुष्ची पर क्या-क्या असर पड़ता है। प्रश्न दो बाजार में भगत जी के व्यक्तित्व का कौन सा सशक्त पहलू उभर कराता है। क्या आपकी नजर में उनका आचरन समाज में शांतिय स्थापित करने में मददगार हो सकता है। प्रश्न तीन बाजार उपन से क्या अतात पर ये है। किस प्रकार के व्यक्ति बाजार को सार्थकता प्रदान करते हैं अथवा बाजार की सार्थकता किस में है प्रश्नि चार। बाजार किसी का लिंग जाती धर्म या क्षेत्र नहीं देखता, वह देखता है सिर्फ उसकी क्रैशक्ति को, इस रूप में वह एक प्रकार से सामाजिक समता की भी रचना कर रहा है, आप इससे कहां तक सहमत हैं? प्रशन पांच, आप अपने तथा समाज से कुछ ऐसे प्रसंग का उलेख करें कह जब पैसा शक्ति के परिचायक के रूप में प्रतीत हुआ, ख जब पैसे की शक्ति काम नहीं आई? पाठ के आसपास प्रशन एक, बाजार दर्शन पाठ में बाजार जाने या न जाने के संदर में मन की कई स्थितियों का जिक्रा आया है, आप इन स्थितियों से जुड़े अपने अनुभवों का वर्णन कीजिए प्रशन दो, बाजार दर्शन पाठ में किस प्रकार के ग्रहकों की बात हुई है? आप स्वैंग को किस श्रेणी का ग्रहक मानते या मानती हैं? प्रशन तीन, आप बाजार की भिन प्रकार की संस्कृती से अवश्य परिजित होंगे? मौल की संस्कृती और सामाने बाजार और हाठ की संस्कृती में आप क्या अंतर पाते हैं? परचेजिंग पावर आपको किस तरह के बाजार में नजर आती है? प्रशन चार, लेखक ने पाठ में संकेत किया है कि कभी-कभी बाजार में आवशक्ता ही शोशन का रूप धारन कर लेती है? क्या आप इस विचार से सहमत हैं? तरक सहित उत्तर दीजिए. प्रशन पाच, स्त्री माया न जोड़े, यहां माया शब्द किस ओर संकेत कर रहा है? स्त्रियों द्वारा माया जोड़ना प्रकृति प्रदत नहीं, बलके परिस्थितिवश है. वे कौन सी परिस्थितियां हैं जो स्त्री को माया जोड़ने के लिए विवश कर देती हैं? आपसदारी प्रश्न एक जरूरत भर जीरा वहां से ले लिया कि फिर सारा चौक उनके लिए आसानी से नहीं के वरावर हो जाता है। कबीर प्रश्न दो विजयदान देथा की कहानी दुबिधा जिस पर पहेली फिल्म बनी है कि अन्श को पढ़कर आप देखेंगे या देखेंगी कि भगत जी की संतुष्ट जीवन दृष्टी की तरहा ही गडरिये की जीवन दृष्टी है। इससे आपके भीतर क्या भाव जगते हैं। गडरिया बगएर कहे ही उसके दिल की बात समझ गया पर अंगूठी कबूल नहीं की। काली दाड़ी के बीच पीले दांतों की हसी हस्ते वे बोला। मैं कोई राजा नहीं हूँ जो नियाय की कीमत वसूल करूँ। मैंने तो अटका काम निकाल दिया और यह अंगूठी मेरे किस काम की। ना यह अंगूलियों में आती है ना तड़े में। मेरी भेड़े भी मेरी तरह गमार हैं। घास तो खाती हैं पर सोना सूंगती तक नहीं। बेकार की वस्त में तुम अमीरों को ही शुभा देती हैं। विजयदान देथा। प्रिश्ट संक्या चौरानवे प्रस्ण तीन बाजार पर आधारित लेक नकली सामान पर नकेल जरूरी का अंश पढ़िये और दिये गए बिंदों पर कक्षा में चर्चा कीजिए। उजागर कीजिए। और अब सुनते हैं नकली सामान पर नकेल जरूरी। अपना क्रेता वर्ग बढ़ाने की होड में FMCG यानि तेजी से बिखने वाले उपहुगता उतपाद बनाने वाली कमपनियां गाउं के बाजारों में नकली सामान भी उतार रही हैं। कई उतपाद ऐसे होते हैं जिन पर ना तो निर्मान तिथी होती है और ना ही उस तारीख का जिक्र होता है। जिससे पता चले कि अमुक सामान के इस्तमाल की अवधी समाप्त हो चुकी है। नेशनल कंजिमर डिस्प्यूट्स रिड्रिसल कमिशन के सदस्की माने तो जागरुकता अभियान में तेजी लाए बगार इस गोरक धंदे पर लगाम कसना ना ममकिर है। उपभोकता मामलों की जानकार पुश्पा गरिमाजी का कहना है इसमें दो राय नहीं कि गाउं देहाद के बाजारों में नकली सामान बिक रहा है। महानगर ये उपभोकताओं को अपने शिकंजे में कस कर बहुरास्ट्रिये कमपनिया खास कर ज्यादा हुतपात बेशने वाली कमपनिया गाउं का रुख कर चुकी है। वे गाउं वालों के अग्यान और उनके बीच जागरूकता के अभाव का पूरा फाइदा उठा रही हैं। उपभोकताओं के हितों की रक्षा के लिए कानून जरूर हैं लेकिन कितने लोग इनका सहरा लेते हैं। यह बताने की जरूरत नहीं। गुणवात्ता के मामले में जब शहरी उपभोकता ही उतने सचेत नहीं हो पाए हैं तो गाउं वालों से कितनी उम्मिद की जा सकती है। इस बारे में नेशनल कंजियूमर डिस्प्यूट्स रिड्रिसल कमिशन के सदस्य जस्टिस एसन कपूर का कहना है। टीवी ने दूर दराज के गाउं तक में बहुरास्ट्रिय कमपनियों को पहुँचा दिया है। बड़ी बड़ी कमपनिया विग्यापन पर तो बेताहशा पैसा खर्च करती हैं। लेकिन उपभोगताओं में जागरूकता को लेकर वे चवन्नी खर्च करने को तयार नहीं है। नकली सामान के खलाफ जागरूकता पैदा करने में स्कूल और कॉलिज के विद्यार्थी मिलकर ठोस काम कर सकते हैं। ऐसा कि कोई प्रशासक भी न कर पाए। बेशक इस करवे सच को स्वीकार कर लेना चाहिए कि गुणवत्ता के प्राती जागरूकता के लिहाज से शहरी समाज भी कोई ज्यादा सचित नहीं है। ये खुली हुई बात है कि किसी बड़े ब्रांड का लोकल संसकरन शहर या महानगर का मध्य या निम्न मध्य वरगिये उपभोकता भी खुशी-खुशी खरीता है। यहाँ जागरूकता का कोई प्रशन ही नहीं उठता क्योंकि वो ऐसा सोच समझ कर और अपनी जेब की हैसियत को जान कर ही कर रहा है। फिर गाओं वाला उपभोकता ऐसा क्यों करना करे। पर फिर भी यह नहीं कहा जा सकता कि यदि समाज में कोई गलत काम हो रहा है तो उसे रोकने के जतन न किये जाएं। यानि नकली सामान के इस गोरक धंदे पर विराम लगाने के लिए जो कदम या भियान शुरू करने की ज़रूरत है वो ततकाल हो। हिंदुस्तान 6 अगस्त 2006 साभार प्रशन चार प्रेमचन की कहानी इदगाह के हामिद और उसके दोस्तों का बाजार से क्या संबंद बनता है विचार करें प्रिष्ट संक्या 95 विग्यापन के दुनिया प्रशन एक आपने समाचार पत्रों टीवी आदिपर अनेक प्रकार क के विग्यापन देखे होंगे जिनमें ग्राहकों को हर तरीके से लुभाने का प्रयास किया जाता है इन बिंदूों के संदर में किसी एक विग्यापन की समीक्षा कीजिए और यह भी लिखिए कि आपको विग्यापन की किस बात ने सामान खरीदने के लिए प्रेरिद किया एक, विज्यापन में सम्मिलित, चित्र और विशेवस्तु दो, विज्यापन में आये पात्र वा उनका उचित तीन, विज्यापन की भाशा प्रश्न दो, अपने सामान की विक्री को बढ़ाने के लिए आज किन-किन तरीकों का प्रियोग किया जा रहा है उदाहरन सहित, उनका संक्षिप्त परिचे दीजिए आप स्वैम किस तकनीक या तोर तरीके का प्रियोग करना चाहेंगे जिससे विक्री भी अच्छी हो और उपभोकता गुमरा भी न हो भाशा की बात प्रश्ण एक बिभिन परिस्थितियों में भाशा का प्रियोग भी अपना रूप बदलता रहता है कभी आपचारिक रूप में आती है तो कभी अनपचारिक रूप में पाठ में से दोनों प्रकार के तीन-तीन उदाहरन चांट कर लिखिए प्रश्ण दो पाठ में अनेक वाक्य ऐसे हैं जहां लेखक अपनी बात कहता है कुछ वाक्य ऐसे हैं जहां वो पाठक वर को संबोदित करता है सीधे तोर पर पाठक को संबोदित करने वाले पांच वाक्यों को छाटिए और सोचिए कि ऐसे संबोधन पाठक से रचना पढ़वा लेने में मददगार होते हैं प्रश्न तीन इन वाक्यों को पढ़िए क पैसा पावर है ख पैसे की उस पर्चेजिंग पावर के प्रयोग में ही पावर का रस है ग मित्र ने सामने मनी बैग फैला दिया और घह पेशकी ओर्डर कोई नहीं लेते इन वाक्यों की संब्रशना तो हिंदी भाषा की है लेकिन वाक्यों में एकाद शब्द अंग्रेजी भाषा के आये हैं इस तरह के प्रयोग को कोड मिक्सिंग कहते हैं एक भाशा के शब्दों के साथ दूसरी भाशा के शब्दों का मेल जोल अब तक आपने जो पाठ पढ़े उसमें से ऐसे कोई पांच उदारन चुन कर लिखिए यह भी बताईए कि आगत शब्दों की जगह उनके हिंदी परियायों का ही प्रयोग किया जाए तो समप्रेशनि पर क्या प्रभाव पढ़ता है प्रस्न चार इन वाक्यों के रेखांकित अंश पर ध्यान देते हुए उन्हें पढ़िए क निर्बल ही धन की ओर जुगता है क लोग सन्यमी भी होते हैं ग सभी कुछ तो लेने को जी होता था इन वाक्यों के रेखांकित अंश ही भी तो निपात हैं जो अर्थ पर बल देने के लिए इस्तमाल किये जाते हैं वाक्य में इनके होने ना होने और उस्थान करम बदल देने से वाक्य के अर्थ पर प्रभाव पढ़ता है जैसे मुझे भी किताब चाहिए मुझे महत्वपूर्ण है मुझे किताब भी चाहिए किताब महत्वपूर्ण है आप निपात ही भी तो का प्रयोग करते हुए तीन तीन वाक्य बनाईए साथ ही ऐसे दो वाक्यों का भी निर्मान कीजिए जिनमें ये तीनों निपात एक साथ आते हूं चर्चा करें प्रश्ण एक परचेजिंग पावर से क्या अभिप्राय है बाजार की चका चौन से दूर परचेजिंग पावर का साकारात्मग उप्योग किस प्रकार किया जा सकता है आपकी मदद के लिए संकेत दिया जा रहा है क सामाजिक विकास के कारियों में, क ग्रामीन आर्थिक विवस्था को सुद्रिड करने में शब्द छवे, पर्चेजिंग पावर यानि खरीदने की शक्ति, असबाब अर्थात सामान, दरकार यानि जरूरत, परिमित यानि सीमित, अतुलित यानि जिसके तुलना न की जा सके, पेशगी यानि अग्रिम राशी, नाचीज अर्थात महतवहीन, अपदार्थ यानि जिसका अस्तित्व ना हो, दारून यानि भयंकर, अकिंचित कर, अर्थात अर्थहीन, इसी के साथ आरो भागदो का पाट बारह यहां समाप्थ हुआ प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत